इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है कुछ ऐसे प्लांट्स पे है जिनको आप जो है कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। वैसे तो इस समय बहुत सारे जो प्लांट हैं कटिंग से ग्रो हो जाते हैं, क्योंकि बरसात का सीज़न और जो विंटर का सीज़न होता है कटिंग को ग्रो करने के लिए बहुत ही बेस्ट होता है, क्योंकि इस समय जो है कटिंग जो भी आप लगाओगे बहुत ही ईजिली ग्रो कर जाती है। तो आइए देखते हैं कौन कौन से जो प्लांट है जिनको आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, और मैं भी करूँगी। सबसे पहले तो आप जो है इस समय जो है रोज़, कोई भी रोज़ हो, चाहे इंग्लिश रोज़ हो, चाहे देसी रोज़ हो, चाहे बटन रोज़ हो, तो किसी भी टाइप का जो रोज़ है इस समय आप उसको कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। तो इस समय अगर आपके पास कोई भी टाइप है जहाँ किसी भी कहीं से भी आप ला सकते हैं कटिंग, तो कहीं से भी कटिंग लेके आप इस समय जो है रोज़ को ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए मेरे पास जो है ये देसी रोज़ का प्लांट है, तो मैं भी इसकी कटिंग जो है इस समय ग्रो करूँगी। और इसमें बहुत ही अच्छी जो खुशबू आती है, जैसे देसी रोज़ होता है रेड कलर वाला, और उसी तरीके से ये मेरे पास पिंक है। और जब भी आप कटिंग ग्रो करें तो इस तरह की जो है थोड़ी सी मोटी कटिंग लें, तो जो आपका प्लांट है बहुत ही अच्छा बनेगा। और इस तरीके से पेंसिल जितनी मोटी कटिंग ले लें आप, तो कट गुलाब को भी आप इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है बिगोनिया का प्लांट, तो इसको भी आप जो है कटिंग से इस समय ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इस समय इसमें सर्दी के दिनों में बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें फ्लावरिंग होती है और बहुत ही अलग-अलग कलर जो है इस प्लांट में आपको देखने को मिलेंगे। और आपको जो भी पसंद हो तो एक प्लांट आप नर्सरी से इसका ला सकते हैं, तो उससे ही कटिंग कर कर के आप इसके बहुत सारे जो है प्लांट बना सकते हैं। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है जो सर्दी के दिनों में ज़्यादा फ्लावरिंग करता है, गर्मी के दिनों में इसमें फ्लावरिंग कम होती है। तो गर्मी में इसको थोड़ा सा अगर बचा के रखें तो ये सालों साल आपके पास बना रहता है। और जैसे बाकी प्लांट जो है ट्वेंटी रुपीज़ या टेन रुपीज़ में विंटर वाले मिल जाते हैं, मगर ये थोड़ा महंगा मिलता है, फिफ्टी रुपीज़ से में मिलता है ये। तो ये देखिए ये है एक, इसको आप हेज प्लांट कह सकते हैं या लोरोपेटलम, इस तरह का कुछ इसका नाम है। तो ये भी एक बहुत ही कलरफुल पत्तियों वाला जो प्लांट है वो होता है। वो इसी तरीके से ये छोटा ही रहता है। इसको आप छोटे से कंटेनर में भी लगा सकते हैं, Hanging basket में लगा सकते हैं, जहाँ बड़े गमले में भी लगा सकते हैं, जिसमें भी आप लगाओगे उसी की शेप ये ले लेता है। और इस तरीके से आप इसकी कोई भी ब्रांच लेके तो इसको रेत मिली मिट्टी में लगा दीजिए तो ये बहुत ही इजीली ग्रो कर जाता है। और ये देखिए मेरे गमले की मिट्टी आप देख रही हैं, और मैंने इसको लगाया भी बहुत ही छोटे से कंटेनर में है।
तो ये देखिए काफ़ी महीनों से है मेरे पास और इसी तरीके से ये अच्छे से ग्रोथ भी कर रहा है। तो ये देखिए मैंने इसकी एक ब्रांच तोड़ के लगाई थी तो वहाँ भी सेम इसी तरह का जो है प्लांट बन गया है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है बहुत ही खूबसूरत प्लांट जो मुझे बहुत पसंद है, तो इसलिए मैंने इसके बहुत सारे जो है कलर लगाए हुए हैं। और ये कोलियस के प्लांट हैं और ये देखिए इसमें जो है कितने ही कलर होते हैं और इस प्लांट के होते क्या आपको फूलों की ज़रूरत या कमी महसूस हो सकती है। और ये भी प्लांट इस समय जो है कटिंग से आप इसको ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए जो पुराने प्लांट हैं वो थोड़े से ऐसे लैगी से हो जाते हैं, तो उसकी वजह से आप जो है इसकी कटिंग ग्रो करोगे तो इस कटिंग से जो है न्यू प्लांट जो है बहुत ही खूबसूरत बनता है। तो इस समय आप इसकी कोलियस की भी जो है कटिंग लगा सकते हैं और इस समय जो है कटिंग इसकी बहुत ही ईजिली लग जाती है। तो ये देखिए इसकी एक ब्रांच टूट गई थी तो मैंने इसके पास ही एक छोटे से जो बॉक्स है उसमें लगाई थी। तो ये देखिए इसमें भी जो है जो न्यू लीव्स आ रहे हैं, तो इससे ज़ाहिर है कि इस समय आप इसकी कटिंग लगाओगे तो वो बहुत ही जल्दी जो है ग्रो कर जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए बहुत ही खूबसूरत विंटर का एक फ्लावरिंग प्लांट है गुलदाउदी। इसमें बहुत सारे अलग अलग कलर आपको देखने को मिलेंगे और मेरे पास भी बहुत सारे इसके कलर हैं, कम से कम पाँच छः या सात तो होंगे ही। तो कुछ मैंने न्यू ऐड की है नर्सरी से। इसका प्लांट तो सस्ता ही मिल जाता है नर्सरी पे, ट्वेंटी रुपीज़ में या थर्टी रुपीज़ में, या कभी-कभी मुझे तो टेन रुपीज़ में भी मिल जाता है। मगर अगर आपका जो प्लांट है वो अगर सालों साल आपके पास बना रहे, जहाँ कटिंग से आप एक से ज़्यादा प्लांट बना लो तो उसको बार-बार ख़रीदने का भी क्या मतलब है। तो इस समय आप जो है इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं, चाहे उसमें फ्लावरिंग इस सीज़न में ना हो जहाँ जनवरी में हो जाए। तो इस समय अगर आप कटिंग लगाओगे तो उसकी जो फ्लावरिंग है जहाँ तो अगले साल होगी जहाँ फिर जनवरी में हो जाएगी। तो इस समय आप जो है गुलदाउदी को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। तो मे, मेरे पास जो और भी कलर हैं वो मैं दिखाती हूँ आपको। और ये भी एक हैवी फ्लावरिंग वाला प्लांट होता है जो जिसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। तो ये देखिए मेरा जो ये पिछले साल का है, जो मैंने पिछले साल नर्सरी से लाया था, तो मैंने इसको सेव करके रखा है। तो ये देखिए कितनी ही कलियाँ हैं इसमें, जो अब ये जब खिलेंगे तो पूरा जो गमला है फूल ही फूल इसमें दिखेंगे। अभी तो कुछ ही फूल खिले हैं, बाकी जो है कलियाँ हैं। तो ये देखिए इस गमले में भी मैंने दो कलर के जो है प्लांट लगा रखे हैं। तो फ्रेंड्स इस समय आप जो है जो हाइब्रिड वाला हिबिस्कस होता है उसको भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, चाहे हाइब्रिड हो चाहे देसी हो, दोनों को ग्रो कर सकते हैं इस समय। तो हाइब्रिड में ये है कि ये प्लांट जो है पूरा साल ही फ्लावरिंग करता है। और ये देखिए दिसंबर का महीना है, कितनी ठंड पड़ रही है और मेरा जो हिबिस्कस का प्लांट है इसमें जो है फ्लावरिंग हो रही है और काफ़ी बड़े बड़े इसमें फूल आ रहे हैं। जैसे ही थोड़ी ठंड बढ़ जाएगी तो फूलों का जो साइज़ है वो थोड़ा कम हो जाएगा, मगर फूल फिर भी इसमें आते रहेंगे। तो हिबिस्कस को आप लगा सकते हैं, ये प्लांट जो है पूरा साल ही फ्लावरिंग करता है और कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। ये प्लांट जो आप देख रहे हो, ये भी मैंने जो है कटिंग से ही ग्रो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है जो गर्मियों का एक बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है, ये बेबी सन रोज़ कहते हैं इसको। तो ये देखिए इसकी मैंने बहुत सारी जो है कटिंग बहुत जगह लगाई हुई है। तो मैं एक ही प्लांट था मेरे पास, तो मैंने सोचा जैसे अभी सर्दी आ रही है तो इसकी ये प्लांट कहीं मेरे पास ख़राब ना हो जाए, तो इसकी मैंने बहुत जगह जो है कटिंग लगा ली है। तो जहाँ भी मैंने इसकी कटिंग लगाई है वो हर जगह ग्रो कर गई है। तो इस समय आप जो है इस समय इसकी जो बेबी सन रोज़ है, अगर आपके पास एक प्लांट है तो उसकी आप ज़रूर जो मेन प्लांट है उसको तो रहने ही देना है, साथ में जो है उससे छोटी छोटी कटिंग आप जो भी आपके पास कोई स्पेशल कंटेनर नहीं लेना है, जो आपके पास गमले हों उसके नीचे ही लगा दीजिए, तो बहुत ईज़िली इसकी कटिंग भी लग जाती है बेबी सन रोज़ की। तो ये देखिए जो मेन प्लांट है बेबी सन रोज़ का, तो वो ये है और इसी से मैंने कटिंग ले लेके बहुत सारे इसके जो है प्लांट बना लिए हैं। तो अगर आपके पास भी बेबी सन रोज़ का प्लांट है तो इस समय आप उसकी भी कटिंग लगा के बहुत सारे जो है प्लांट बना सकते हैं। तो ये है बंडरिंग जू का प्लांट, तो इसको भी इस समय आप जो है कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि जैसे सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ेगी तो इसकी जो जो पुराना प्लांट होता है उसके लीव्स सूखने लग जाती हैं, मगर जो आप कटिंग ग्रो करोगे तो उससे जो न्यू प्लांट बनता है उसमें न्यू न्यू ग्रोथ होती है, तो वो अच्छे से ग्रो कर जाता है। तो मैं भी जो कुछ मेरे पास दूसरे टाइप का भी बंडरिंग जू है उसकी मैंने कटिंग लगाई है, वो दिखाती हूँ मैं आपको, जो मैंने नर्सरी से लाई थी कटिंग, तो वो ग्रो कर रही है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैं नर्सरी गई थी तो मुझे दूसरे टाइप का मिला, तो मैंने उनसे दो कटिंग इसकी मांगी। तो ये देखिए मैंने आके इसको एक गमले में लगाया हुआ है, तो इसमें ये देखिए न्यू न्यू जो है इसकी लीव्स निकल रही हैं। तो इससे जाहिर है अगर आप इसकी कटिंग हम इस समय लगाएंगे तो ग्रो कर जाएगी वो बंडरिंग जू की। तो फ्रेंड्स ये है बेबी टीयर का प्लांट और इसमें जो है कोई ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं होती है, अगर फूल होंगे भी तो वो भी आपको दिखेंगे नहीं, मगर इसके जो छोटे छोटे लीव्स होते हैं वो भी फूलों की तरह ही होते हैं, मगर ये ग्रीनरी बहुत देता है प्लांट। और इसको आप छोटे छोटे गमलों में भी लगा सकते हैं और Hanging basket में ये बहुत ही अच्छा लगता है। ये भी Permanent Plants है, तो इसकी भी कटिंग आप इस समय लगाओगे तो वो बहुत ही ईजिली ग्रो कर जाती है।
तो ये देखिए इसकी एक ब्रांच मैंने तोड़ के लगाई थी किसी गमले में ही। तो ये देखिए इसकी जो कटिंग है वो लग गई है। तो ये देखिए मेरे गमले की मिट्टी किस तरह की है, बिल्कुल जो है वेल ड्रेन है और ज़्यादा इसमें नमी भी नहीं है। तो इस तरह की मिट्टी में आप कटिंग को लगाइए तो वो ज़रूर ग्रो करेगी। तो फ्रेंड्स ये है पर्पल हार्ट का प्लांट। तो इस समय आप इसकी भी जो है कटिंग लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने अपने जो प्लांट है उसकी प्रूनिंग की थी तो जो कटिंग बची हैं वो मैंने जो है मिट्टी में लगा दी हैं तो वो ग्रो कर जाएंगी, क्योंकि अभी ऐसा मौसम होता है कि मॉइस्चर जो है मिट्टी में बना रहता है, बहुत ज़्यादा नमी नहीं होती है, मगर थोड़ा थोड़ा जो मॉइस्चर है वो बना रहता है। तो इस समय जो कटिंग है बहुत ही ईजिली ग्रो कर जाती हैं। तो अगर आपके पास नहीं है तो कहीं से कटिंग लेके इसको भी आप ग्रो कीजिए। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको कुछ ऐसे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट बताए जिनको आप जो है कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं कटिंग से ग्रो जो इस समय हो जाते हैं, तो वो अब एक अगली वीडियो में आपको मैं बताऊंगी। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। तो थैंक यू.